मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें MTV NEWS INDIA को। और किस जिले की मौसम जानकारी आप जानना चाहते हैं हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए देखते हैं कैसा रहेगा पूरे देश के मौसम का हाल। मौसम ने ली करवट, बारिश के बाद खिली धूप, सर्दियों को लेकर जारी हुई ये चेतावनी। देश के कई राज्यों में मौसम करवट बदल रहा है। कई राज्यों में बारिश का सिलसिला जारी है। कुछ जगहों पर तो ठंड ने दस्तक दे दी है। ऐसे में मौसम विभाग ने देश के मौसम को लेकर ये अलर्ट जारी किया है। 15 अक्टूबर दिवाली आने में अभी कुछ ही दिन बचे हैं, लेकिन देश के कई राज्यों में मौसम लगातार करवट बदल रहा है। देश के कई राज्यों में अभी भी बारिश का सिलसिला जारी है। वहीं दिल्ली की बात करें तो राष्ट्रीय राजधानी में पिछले दिनों हुई झमाझम बारिश के बाद गुलाबी ठंड महसूस होने लगी है। मॉर्निंग वॉक के लिए निकले लोग भी ठंड महसूस कर रहे हैं। इसके साथ ही कई इलाकों में धुंध की चादर भी देखी गई है। मौसम विभाग आईएमडी ने दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, एमपी, हरियाणा और पंजाब में 15 से 18 अक्टूबर तक मौसम का अनुमान और बारिश के अनुमान जारी किए हैं। इसके साथ ही मौसम विभाग ने झारखंड में 16 और 17 अक्टूबर को कुछ स्थानों पर बारिश हो सकती है। आपको बताते चले, आईएमडी के मुताबिक मध्य भारत से दक्षिण पश्चिम मानसून की और वापसी के लिए स्थितियां अनुकूल होने की संभावना बढ़ गई हैं। वहीं अगले तीन दिनों के दौरान महाराष्ट्र और पूर्वी भारत के कुछ और हिस्सों से पूरी तरह मानसून की वापसी हो जाएगी। अगले पाँच दिनों के दौरान दक्षिण प्रायद्वीपीय भारत में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश, यूपी में फिलहाल मौसम साफ बना हुआ है और बारिश के आसार नहीं हैं। राज्य के अलग-अलग जिलों में सुबह और शाम में गुलाबी सर्दी ने दस्तक दे दी है। मौसम केंद्र लखनऊ के पूर्वानुमान के मुताबिक राज्य में 19 अक्टूबर तक मौसम साफ बना रहेगा। 17 अक्टूबर तक ईस्टर्न व वेस्टर्न यूपी में कहीं पर भी बारिश नहीं होने का अनुमान लगाया गया है। राजस्थान के मौसम का हाल, लगातार बारिश से अब राहत मिलने की संभावना है। आने वाले पाँच दिनों में अभी कोई नया सिस्टम सक्रिय नहीं होगा। मौसम साफ होने से पिछले तीन दिन में ही न्यूनतम तापमान सात डिग्री की गिरावट हुई है। ठंड को लेकर जारी हुई ये चेतावनी। आपको बताते चले, मौसम विभाग के अनुसार इस साल ज़्यादा बारिश के कारण ठंड भी अच्छी खासी पड़ेगी। पिछले कुछ दिनों में हुई बारिश के कारण धरती में पर्याप्त नमी है, जिससे इन दिनों हीटिंग में कमी बनी हुई है। यूं तो हर साल 15 नवंबर के आसपास ठंड पड़ती है, लेकिन इस बार अक्टूबर महीने में ही तापमान में बड़ी तेजी से गिरावट आई है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक ऐसे में ठंड का पीरियड भी बढ़ने जा रहा है, यानी कि इस बार सर्दियों के सीजन में 15 फरवरी के बाद तक कड़ाके की ठंड रहेगी।
आपको बता दें, पूजा के समय से ही उत्तर बंगाल के लगभग सभी जिलों में बारिश हो रही है। नवमी के बाद से वर्षा की मात्रा में वृद्धि हुई है। हालांकि दक्षिण बंगाल भी पूजा में डूबा हुआ है। ऐसे में लोग यह जानने के लिए उत्सुक हैं कि काली पूजा के दौरान बंगाल में कहां बारिश होने का अनुमान है। इस बीच मौसम विभाग के पूर्वानुमान में कहा गया है कि अगले दो से तीन दिनों तक कोलकाता समेत दक्षिण बंगाल के जिलों में मध्यम बारिश की संभावना है। कारण बताया जाता है कि वर्तमान में जलवाष्प की हवा बंगाल की खाड़ी से बंगाल की छाती में प्रवेश कर रही है। वर्षा के लिए उपयुक्त जलवाष्प के साथ उत्तर पश्चिम से हवा चल रही है, इसलिए अगले कुछ दिनों तक कोलकाता और आसपास के जिलों में बारिश का अनुमान है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।